इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के टेक्स्ट फंक्शन में यहाँ पे ये t formula है और ये trim formula है, इनको हम यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम t formula को करेंगे। एक्सेल में हम t formula का यूज़ तब करते हैं जब हमें अपने डेटा से जिसमें कि नंबर लिखे हैं और टेक्स्ट लिखा है तो उसमें से हमें केवल टेक्स्ट को ही शो करवाना होता है, तो हम t formula यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ये डेटा है, यहाँ पे लिखा हुआ है नितिन और यहाँ पे अल्फ़ाबेट कैपिटल में ए लिखा हुआ है, स्मॉल में ए लिखा हुआ है, यहाँ पे नंबर लिखा हुआ है, यहाँ पे ब्लैंक है, ये फिर यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है, इसके बाद यहाँ पे नंबर है। तो यहाँ पे ये जो डेटा यहाँ पे दिया गया है इसमें जो यहाँ पे टेक्स्ट है वो यहाँ पे हमें शो करवाएगा और जो यहाँ पे नंबर दिया हुआ है, जैसे ये नंबर है और ये ब्लैंक है और ये नंबर है, तो इसको यहाँ पे हमें शो नहीं करवाएगा। तो इसको हम t formula के ज़रिए करेंगे। तो t formula यहाँ पे हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद हम यहाँ पे t formula यूज़ करेंगे। ये टी यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे टैब की प्रेस करेंगे, ये देखो टी आ गया। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है वैल्यू, तो जो वैल्यू है ये जैसे ये यहाँ पे दिया हुआ है नितिन, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, ये यहाँ पे वैल्यू यहाँ पे आ गई। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे, ये एंटर प्रेस किया, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये टेक्स्ट था तो ये यहाँ पे शो हो गया। अब ये नीचे इनको देखते हैं, तो यहाँ पे देखने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको नीचे ड्रैग करेंगे। तो ड्रैग करने के बाद ये देखो जो यहाँ पे टेक्स्ट था वो यहाँ पे हमें शो हो गया और जो यहाँ पे नंबर लिखे थे वो यहाँ पे शो नहीं हुए। ये देखो ये ब्लैंक है, ये भी यहाँ पे शो नहीं हुआ, ये नंबर लिखे हुए हैं ये भी यहाँ पे शो नहीं हुए। अगर हम यहाँ पे कोई चेंजिंग करते हैं, जैसे ये कैपिटल में ए लिखा हुआ है, यहाँ पे नंबर लिख देते हैं, ये देखो यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे हमने क्या किया, नंबर लिखा कोई, जैसे यहाँ पे ये नंबर लिखा, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे, ए टेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है ये ब्लैंक हो जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये चला जाएगा, क्योंकि ये जो t formula होता है ये केवल टेक्स्ट को ही यहाँ पे शो करवाता है, बाकी नंबर्स को यहाँ पे शो नहीं करवाता है। t formula के बाद अब हम यहाँ पे trim formula को करेंगे। एक्सेल में हम कुछ लिखते हैं और हम अगर शब्दों के बीच में एक से ज़्यादा स्पेस दे देते हैं तो ट्रिम फंक्शन उन एक्स्ट्रा स्पेसेस को हटा देता है और केवल शब्दों के बीच एक ही स्पेस रखता है। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे ट्रिम फंक्शन यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे ये हमारे पास कुछ डेटा है, इसमें ये लिखा हुआ है, जैसे ये फर्स्ट नेम लिखा हुआ है यहाँ पे बॉबी कुमार शर्मा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये बॉबी इसके बीच यहाँ पे एक ही स्पेस है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ये कर्सर यहाँ पे आ जाएगा। कर्सर आने के बाद हम यहाँ पे चार स्पेस देंगे, ये देखो वन टू थ्री फोर, ये फोर स्पेस हमने इसके बीच में दिए। और कुमार के बाद यहाँ पे हम कर्सर रखेंगे, रखने के बाद यहाँ पे चार स्पेस यहाँ पे देंगे, वन टू थ्री फोर, ये हमने यहाँ पे स्पेस दे दिए। अब ये ट्रिम फंक्शन जो है इन स्पेसेस को कम कर देगा इसके बीच में और केवल एक ही स्पेस इनके बीच में, जैसे बॉबी कुमार इसके बीच में एक ही स्पेस होगा, इसके बाद कुमार और शर्मा इसके बीच में भी एक ही स्पेस होगा। ये जो एक्स्ट्रा स्पेस यहाँ पे हमने दिए इनको यहाँ पे हटा देगा। तो इसको यहाँ पे करके देखते हैं। यहाँ पे trim formula यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे ट्रिम, ये देखो टी आर यहाँ पे लिखने के बाद यहाँ पे ये ट्रिम ये नीचे यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करने के बाद ये ट्रिम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद आगे दिया गया टेक्स्ट, तो किस टेक्स्ट को यहाँ पे ट्रिम करना है तो उस पे हम क्लिक करेंगे। तो ये यहाँ पे टेक्स्ट है, ए थ्री सेल है ये, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये ए थ्री सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, ये जो यहाँ पे एक्स्ट्रा स्पेस हमने दिया था ये स्पेस यहाँ पे कम हो गया है और केवल इन शब्दों के बीच में एक ही स्पेस यहाँ पे आ गया है। इसके बाद ये सेकंड है शशि, ये हमने नेम लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और इसके स्टार्ट में हम कर्सर को रखेंगे। ये यहाँ पे एस के आगे हमने कर्सर रखा, आगे से हमने स्पेस दे दिए, फाइव स्पेस दिए, वन टू थ्री फोर फाइव। तो ये हमने यहाँ पे फाइव स्पेस दिए। स्पेस देने के बाद जब हम यहाँ पे trim formula यूज़ करेंगे तो ये इन स्पेसेस को हटा देगा और ये यहाँ पे स्टार्टिंग में आ जाएगा। ये देखो, इसको करके देखते हैं। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये प्रेस किया, इसके बाद यहाँ पे ट्रिम लिखा, ये टी आर प्रेस करने पे ये ट्रिम ये नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, ट्रिम आ गया। इसके बाद आगे दिए गया टेक्स्ट, तो टेक्स्ट ये है शशि, यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो ये देखो आगे यहाँ पे हमने स्पेस दिए थे, तो ये जो स्पेस है ये trim formula के ज़रिए ये यहाँ से हट गए, तो ये शशि यहाँ पे आ गया। इसके बाद ये नीचे हमने यहाँ पे नंबर लिखे हुए हैं, तो नंबर में भी ये trim formula यूज़ होता है। तो यहाँ पे नंबर के बीच में हमने बहुत से स्पेस दिए हुए हैं, इन स्पेसेस को हम trim formula के ज़रिए हटाएंगे। तो यहाँ पे हम trim formula यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू, इसके बाद यहाँ पे ट्रिम लिखा, ये ट्रिम आ गया। ट्रिम आने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक किया, इसको सेलेक्ट करना है तो इसको सेलेक्ट किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, ये जो नंबर हमने लिखे थे इसके बीच में जो एक्स्ट्रा स्पेसेस हमने दिए थे वो हट गए और इनके बीच में एक ही स्पेस यहाँ पे आ गया। इसके बाद नीचे यहाँ पे दिए गया प्रॉपर केस, ये जो प्रॉपर केस हमने लिखा हुआ है ये आगे से हमने बहुत ज़्यादा स्पेस दिए हुआ है। अब हम trim formula के ज़रिए इसको यहाँ पे लेफ्ट साइड में लाएंगे। स्टार्टिंग में हम यहाँ पे trim formula यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद यहाँ पे ट्रिम ये लिखा, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद आगे यहाँ पे टेक्स्ट दिए गया है, तो टेक्स्ट जो है ये है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे प्रॉपर केस यहाँ पे लेफ्ट साइड में आ गया है और यहाँ पे जितने भी आगे स्पेस थे ये यहाँ से हट गए हैं। तो इस तरह से हम यहाँ पे trim formula का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने t formula और trim formula के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।